Hello friends, EDUCATION WITH BK के करंट अफेयर्स वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है 8 मार्च और आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं झारखंड और नेशनल करंट अफेयर्स। सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के होते हैं फ्रेंड्स। यहाँ से जो है कि आपके झारखंड के किसी भी प्रतियोगिता एग्जाम में यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, समय न लेते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि मेरे द्वारा दिए गए हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन, तेरहवीं झारखंड स्टेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ पर शुरू हुआ? यानी जो तेरहवीं इस झारखंड स्टेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो शुरू किया गया है वह कहाँ पर किया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नोवामुंडी में। ठीक है, यानी पश्चिम सिंहभूम में यह है नोवामुंडी, तो वहाँ पर जो है कि तेरहवीं झारखंड स्टेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो है शुरू किया गया है। चलिए और भी डिटेल्स में देख लेते हैं। पश्चिम सिंहभूम के नोवामुंडी में 6 मार्च से तेरह मार्च, तेरह छः मार्च को, ठीक है, सॉरी, छः मार्च को तेरहवीं झारखंड स्टेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप शुरू हुआ। सब जूनियर एवं यूथ संवर्ग में 14 जिलों के 131 मुक्केबाज हिस्से ले रहे हैं। यानी 14 जिले में जो है कुल मिलाकर 131 मुक्केबाज जो हैं कि तेरहवीं स्टेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भाग ले रहे हैं और जिसका शुरुआत जो है कि 6 मार्च से हो चुका है। ठीक है ना, सॉरी 6 मार्च से हो गया है। और यह कहाँ पर, तो पश्चिम सिंहभूम के नोवामुंडी में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। झारखंड के किस खिलाड़ी का चयन अंडर 16 जोनल कैंप के लिए किया गया है? यानी अंडर 16 जोनल कैंप के लिए झारखंड के किस खिलाड़ी का चयन किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number D, option number D is right, यानी शेखर कुमार, आशीष कुमार चौबे और अंकित राज सिंह, इन सभी का जो है कि इसमें चयन किया गया है। और कुल जो है कि 8 खिलाड़ियों का चयन जो है कि जोनल कैंप के लिए झारखंड से किया गया है। चलिए कौन-कौन है यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए कटक यानी जो उड़ीसा में है, ठीक है, कटक में होने वाले अंडर 16 जोनल कैंप के लिए झारखंड के 8 क्रिकेटरों का चयन किया गया है। चयनित खिलाड़ियों में शिखर मोहन, जो कि रांची के हैं, आशीष कुमार चौबे रामगढ़, अंकित राज सिंह धनबाद, अंशु सिंह बोकारो, रिशु सिंह चौहान जमशेदपुर, हर्ष गौतम लोहरदगा, हर्षदेव गौतम लोहरदगा, हिमांशु व साहिब रिजवी सिमडेगा शामिल हैं। यानी ये जो देख रहे हैं यहाँ पे खिलाड़ियों के नाम शिखर मोहन, आशीष कुमार, अंकित राज सिंह, अंशु सिंह, रिशु सिंह चौहान, हर्षदेव गौतम और हिमांशु व रिजवी, इन लोगों का जो चयन है कि under nineteen sorry under sixteen zonal camp के लिए झारखंड के मतलब इन खिलाड़ियों का चयन किया गया है। और यह जो है कि कटक यानी कि उड़ीसा में किया जा रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तेरह उनचालीसवीं जूनियर पुरुष फ्री स्टाइल व महिला फ्री स्टाइल कुश्ती प्रतियोगिता में झारखंड के पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते? तो इसमें झारखंड के कुल पहलवानों पहलवानों ने कुल तीन पदक को जीते। कितने? तो तीन पदक। So option number C is right. ठीक है, चलिए डिटेल्स में और देख लेते हैं। चार मार्च से छः मार्च तक हिमाचल प्रदेश के मंडी में उनचालीसवीं जूनियर पुरुष फ्री स्टाइल व महिला फ्री स्टाइल कुश्ती प्रतियोगिता में झारखंड के पहलवानों ने तीन पदक, ठीक है, तीन पदक जीते। इसमें संतावन किलो वर्ग में हिमांशु, ठीक है, संतावन किलो वर्ग में हिमांशु और पैंसठ किलो वर्ग में मनीषा गोस्वामी ने कांस्य पदक जीता। ठीक है ना, कांस्य पदक जीता। और यहाँ पर देख रहे हैं कि वहीं सत्तर किलो वर्ग में विकास ने रजत पदक जीता, यानी कि दो कांस्य पदक और एक रजत पदक ने जीता झारखंड के पहलवानों ने, यानी कि कुल तीन पदक जो हैं कि हासिल किए हैं। और इसका आयोजन जो है हिमाचल प्रदेश के मंडी में किया गया था और चार मार्च से लेकर छः मार्च तक। ठीक है, so option number C is right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय एकता शिविर का आयोजन कहाँ किया गया था? हाल ही में जो है कि राष्ट्रीय एकता शिविर का आयोजन किया गया, तो वह जो था कि कहाँ पर किया गया था? तो Hazaribagh, option number A is right. कहाँ? हजारीबाग। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखते हैं, राष्ट्रीय एकता शिविर का आयोजन 28 फरवरी से 5 मार्च तक विनोबा भावे विश्वविद्यालय हजारीबाग के द्वारा आयोजित किया गया था। यानी यह जो है कि 5 मार्च से 8 मार्च तक आयोजित किया गया और किसके द्वारा? तो विनोबा भावे जो यूनिवर्सिटी है विश्वविद्यालय हजारीबाग, इसके द्वारा जो है कि यह शिविर का आयोजन किया गया था। So option number A is right. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
झारखंड राज्य की आर्थिक विकास दर पिछले पाँच वर्षों में कितने प्रतिशत घट गई है? यानी झारखंड राज्य की जो आर्थिक विकास दर है पिछले पाँच वर्षों में देखा जाए तो वह छः दशमलव आठ प्रतिशत जो है कि घट गई है। So option number C is right, छः दशमलव आठ प्रतिशत। ठीक है, यानी झारखंड राज्य की आर्थिक विकास दर पिछले पाँच वर्षों में छः दशमलव आठ प्रतिशत घट गई है। राज्य राज्य वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में बारह दशमलव बारह दशमलव पाँच प्रतिशत की दर से विकास कर रहा था, लेकिन बीते पाँच साल में यह दर पाँच दशमलव सात प्रतिशत हो गई है। यानी पहले जो था चौदह पंद्रह में बारह दशमलव पाँच प्रतिशत से यह विकास दर था इसका, लेकिन अब जो देखा जाए तो पाँच सालों के अंदर में जो इसका जो क्या है कि जो विकास दर जो है कि वह पाँच दशमलव सात प्रतिशत हो गई है। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। झारखंड सरकार के द्वारा रांची एयरपोर्ट को के विस्तार के लिए कितने एकड़ जमीन दी जाएगी? बता दें कि हाल ही में जो आर्थिक सॉरी जो वित्तीय बजट पेश हुआ था दो हज़ार बीस इक्कीस का, उसमें जो है कि झारखंड में जो रांची का जो एयरपोर्ट है, तो रांची एयरपोर्ट में झारखंड सरकार के द्वारा जो है कि इसे विस्तृत करने के लिए जो है कि फैलाने के लिए जो है कि इसे सरकार ज़मीन देगी। तो वह जो ज़मीन है तीन एकड़ ज़मीन, ठीक है, यानी कितने एकड़, सॉरी तीन सौ एकड़, तीन सौ एकड़ ज़मीन जो है कि वह झारखंड सरकार उसे देगी। So option number C is right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम डैश बार विश्व कप के फाइनल में पहुंच गई है। यानी भारतीय महिला क्रिकेट टीम जो है कि कितनी बार जो है कि विश्व कप के फाइनल में पहुंच गई है। सो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तीसरी बार पहुंच चुकी है। ठीक है, option number A is right. Next देखते हैं, इनमें से कौन से देश ने सात मार्च को अपना शिक्षक दिवस मनाया? तो इनमें से कौन सा देश जो है कि सात मार्च को अपना शिक्षक दिवस यानी टीचर्स डे मनाया? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अल्बानिया। कौन? अल्बानिया। फ्रेंड्स, इंडिया में जो शिक्षक दिवस है कब मनाया जाता है, इसे आप जो है कि कमेंट बॉक्स में सेंड करें। ठीक है, चलिए इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अल्बानिया। चलिए यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। अल्बानिया संयुक्त राष्ट्र नाटो, यूरोपीय सुरक्षा और संगठन, यूरोपीय परिषद, विश्व व्यापार संगठन, इस्लामिक सम्मेलन संगठन इत्यादि का सदस्य है और भूमध्य क्षेत्र संघ के संस्थापक सदस्यों में से एक था। ठीक है, अल्बानिया जो है वह संयुक्त राज्य और यहाँ पे जो देखें जितने भी संगठन है उसका क्या है, सदस्य है। और इसके साथ जो है कि भूमध्य क्षेत्र में जो संघ के संस्थापक है उसका भी एक सदस्यों में से एक था। और यहाँ पे अब इसका राजधानी जो है अल्बानिया का वह तिराना होता है, यानी अल्बान सॉरी अल्बानिया का जो राजधानी है तिराना, और इसका जो मुद्रा है वह लेक, करेंसी जो है वह लेक है। ठीक है, तो यही था। चलिए आज देख, नेक्स्ट देखते हैं आज का ये आंसर ऑफ द डे. तो ये हमारा आज का आंसर ऑफ द डे कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किस अकादमी के निर्माण के प्रस्ताव को सहमति प्रदान की है। तो हेमंत सोरेन ने जो कौशल विद्या अकादमी है इसके निर्माण के प्रस्ताव को सहमति दिए हैं। So option number C is right. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है हमारा आज का answer of question of the day. तो क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में सिंहासन कुमारी का निधन हो गया वह थी, यानी सिंहासन कुमारी का जो है कि हाल ही में निधन हो गया है तो वह किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी। ऑप्शन है फ्रेंड्स खिलाड़ी, समाजसेवी, पत्रकार, गायिका। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस लिंक को सर्च करके आप जो है कि जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है आप वहां से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो मेरे टीजी यानी कि टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां पर शाम सात बजे जो है कि डेली पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाती है। ठीक है दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।